हेलो सिविल इंजीनियर्स, मेरा नाम है Shahzeb, I am professional estimation costing engineer और आप सब इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर। तो आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है इसमें हम बात करने वाले हैं Turnkey Projects के बारे में। तो आज इस वीडियो में आज आप डिटेल में समझेंगे कि Turnkey Projects क्या होते हैं और ये EPC कॉन्ट्रैक्ट से कैसे अलग होते हैं। तो आप अगर देखें तो बहुत सारी वीडियोस आपको यूट्यूब पे मिल जाती हैं जो कि आपको Turnkey Projects के बारे में बताती हैं या फिर EPC कॉन्ट्रैक्ट्स के बारे में बताती हैं और इनमें क्या डिफरेंस है ये भी आपको बताया जाता है। लेकिन वो सेम थियोरेटिकल आपको बहुत सारी वीडियोस में सेम चीज़ें मिलती हैं, आपको गूगल पे सेम चीज़ें मिलती है, लेकिन आपको अच्छे से क्लियर नहीं हो पाया होगा कि टर्नकी और EPC में क्या डिफरेंस है और ये किस तरीके के प्रोजेक्ट्स होते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगा कि किस तरीके से आपके Turnkey Projects होते हैं और क्या आपके ये EPC कॉन्ट्रैक्ट से कैसे अलग होंगे। तो ये मैं आपको कोई भी टेक्निकल नहीं बताने वाला हूँ, वो ऑलरेडी आप लोग पहले से बहुत ज़्यादा सुन चुके हो, मैं आपको एग्जाम्पल के साथ बता रहा हूँ यहाँ पर। तो चलिए हम अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो के लास्ट तक आप लोग बने रहिए। तो सबसे पहले जैसे कि हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेकर के चलते हैं कि जो आपका नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है या फिर आप उसको कह सकते हो जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये एक ही एयरपोर्ट के दो नाम हैं जिसको दो अलग अलग नामों से जाना जा रहा है, नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट या फिर जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इसका जो आ, टेंडर है तो ये आप लोगों ने देखा जिस तरीके से ये काफ़ी हाईलाइट रहा प्रोजेक्ट। तो आ, आ, ये जो इसकी लोकेशन है, इसका जो स्टेट लगता है वो उत्तर प्रदेश लगता है, यूपी। तो ये जो आपका नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है इसका जो अथॉरिटी है वो है NIAL, यानी कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड, जो कि यूपी गवर्नमेंट के बिहाफ पे काम करता है। ये आपका यूपी का एक अथॉरिटी है जो कि नोएडा के एयरपोर्ट्स का आप कह सकते हो ये उसकी अथॉरिटी है NIAL। तो NIAL ने जब आपको ये एयरपोर्ट बनाना था तो NIA ने गवर्नमेंट के बिहाफ पे एक टेंडर रिलीज किया, जो कि आप कह सकते हो इंटरनेशनल टेंडर उसने रिलीज किया, जिसमें चार मेजर कंपनी जो बड़ी बड़ी कंपनीज है उन्होंने उस टेंडर को बिड किया। और इसमें कौन कौन सी कंपनीज थी, इसमें एक आपका जो GMR ग्रुप है जो कि आपका इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट को ऑपरेट करता है, एक आपका GMR ग्रुप ने इसको यहाँ पर बिड किया। इसके बाद आपका जो अडानी ग्रुप है उसने किया, और आपका जो एंकरेज ग्रुप है उसने इसमें बिड किया, और एक आपकी जो स्विस डेवलपर आप उसको कह सकते हो जो कि आपकी स्विट्जरलैंड की कंपनी है, ये आपका ज्यूरिक इंटरनेशनल, तो ज्यूरिक इंटरनेशनल ने इसमें बिड किया। तो चार अलग अलग कंपनीज ने इस टेंडर को बिड किया। लेकिन अब ये जो आपका टेंडर निकाला गया, जो इंटरनेशनल टेंडर था NIAL की तरफ से जो निकाला गया, तो इसमें क्या हुआ कि इसमें आपको डिज़ाइन भी करना था, ठीक है, और आपको वहाँ पर उसको कंस्ट्रक्ट भी करना था, मैनेजमेंट भी करना था उसको, और इसको ऑपरेट भी करना था, यानी कि 40 साल तक आप इसको ऑपरेट भी करोगे। तो इस तरीके से ये टेंडर रिलीज किया गया। तो इसमें क्या था, जब आप 40 साल तक ऑपरेट करोगे इसको तो उससे जो रेवेन्यू जनरेट होगा तो पर पैसेंजर आपको गवर्नमेंट को देना था, यानी कि NIAL, NIAL जो है यूपी गवर्नमेंट की अथॉरिटी है, तो आप चाहे गवर्नमेंट को कह सकते हो या NIAL को कह सकते हो। तो आपको पर पैसेंजर जो आपका रेवेन्यू वो आपको NIAL के साथ शेयर करना था।
जिसमें आपने देखा कि जो आपका ज्यूरिक इंटरनेशनल है उसका जो पर पैसेंजर जो रेवेन्यू शेयर कर रहा था वो सबसे ज़्यादा था चार सौ रुपये सत्तानवे पैसे, और जो आपका अडानी ग्रुप था उसका तीन सौ बासठ था, जो आपका जीएमआर था उसका तीन सौ इक्यावन था। तो इस तरीके से एनआईएल जो पर पैसेंजर जो उसने रेवेन्यू शेयर किया एनआईएल के साथ वो सबसे ज़्यादा था चार सौ रुपये सत्तानवे पैसे। तो ये जो आपका टेंडर था वो मिला ज्यूरिक इंटरनेशनल को। तो ये जो एयरपोर्ट है वो आपका चार अलग अलग फेज में बनना था, लेकिन आपका जो पूरा चारों फेज का जो टेंडर यानी कि पूरा का पूरा जो प्रोजेक्ट आपको मिला वो ज्यूरिक इंटरनेशनल को मिला। तो यहाँ पर जो ऑनर है वो कौन है, एनआईएल है। लेकिन जो आपका ऑपरेट कर रहा है यानी कि बनाएगा, उसको डिजाइन करेगा, प्रोक्योरमेंट करेगा उसका और 40 साल तक उसको ऑपरेट करेगा, वो कौन करेगा, आपका ज्यूरिक इंटरनेशनल। ये जो प्रोजेक्ट है वो आपका Turnkeyproject हो गया, यानी कि उसको डिजाइन करना है, बिल्ड करना है, आपको प्रोक्योरमेंट करना है, चालीस साल तक उसको ऑपरेट करना है। तो ये आपका Turnkeyproject है जिसको ऑपरेट कौन कर रहा है, ज्यूरिक इंटरनेशनल कर रहा है। तो इस तरीके से ये प्रोजेक्ट यानी कि पूरा प्रोजेक्ट आप देखो तो एनआईएल ने ना तो कोई ड्राइंग बना करके दी, ना कोई उसने बताया किस तरीके से करना है, सिर्फ उसने एक सिंपल सा टाइटल दे दिया कि हमें इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाना है। अब इसमें कितने रनवेज आएंगे, क्या क्या टेक्निकल चीज़ें रहेंगी, किस तरीके से आपको उसको कनेक्ट करना है, कैसे आपके टर्मिनल्स बनेंगे अलग अलग, वो सारा काम किससे देखना है, वो ज्यूरिक इंटरनेशनल को देखना है। तो अब यहाँ पर एक चीज़ समझो आपकी टर्न की जो प्रोजेक्ट्स होते हैं उसमें सिर्फ एक टाइटल मिल जाता है, जो ओनर होता है, जो आपको मालिक के प्रोजेक्ट है वो बता देगा कि हमें क्या बनाना है, हमें एयरपोर्ट बनाना है। अब एयरपोर्ट हमें इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाना है तो क्या उसका किस तरीके से आप उसको डिजाइन करोगे, कैसे कैसे आप सारी चीज़ों को इंप्लीमेंट करोगे, वो सारा काम किसका है, जिसको आपका टेंडर मिला है। किसको मिला है, ज्यूरिक इंटरनेशनल को। तो ज्यूरिक इंटरनेशनल को देखना है कि किस तरीके से ये सारी चीज़ों को वो हैंडल करेगा। अब ये आपका टर्नकी हो गया, जिसमें कि क्या हुआ कि सारी तरीके का जो भी डिज़ाइन होगा, उसमें प्रोक्योरमेंट होगा, जो भी मैनेजमेंट है, जो भी ऑपरेट करेगा उसको, वो सारा ज्यूरिक करेगा। तो ये आपका टर्नकी है, एनआईएल का इसमें कोई रोल नहीं है। एनआईएल बस क्या है, एनआईएल क्या है कि ऑनर है वो सिर्फ। तो ये आपका टर्नकी हो गया। इसके बाद अब ईपीसी की हम बात करते हैं। ईपीसी, ईपीसी क्या है, जिस तरीके से आपने सुना होगा इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट एंड कंस्ट्रक्शन, ठीक है। तो ये क्या है, अब देखो कि जो आपका ज्यूरिक इंटरनेशनल है उसने ले लिया कि इस तरीके से हम यहाँ पर ये प्रोजेक्ट करेंगे, और जो एनआईएल है उसने कॉस्ट भी नहीं बताई। कॉस्ट किसने बताई आपको, कॉस्ट उसने अपने हिसाब से प्लान बनाया ज्यूरिक इंटरनेशनल ने, और फिर बताया कि इसकी एस्टिमेट कॉस्ट ये है। तो उस हिसाब से वो जितने भी परसेंट के शेयर होल्डर है एनआईएल ज्यूरिक, वो अपना अपना इन्वेस्ट उसमें करेंगे पैसा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है टर्नकी के केस में कि जो आपका क्लाइंट है वो सिर्फ आपको टाइटल बता देता है कि इस तरीके से ये काम होना है, वो ना आपको कोई ड्राइंग दे रहा है, ना आपको कोई बीओक्यू दे रहा है, ना वो आपको बता रहा है कैसे इंप्लीमेंटेशन करना है, ना कॉस्ट बता रहा है, ना टाइम बता रहा है। ये सारा काम जो कॉन्ट्रैक्टर है यानी कि जो सिंगल फर्म को वो दे रहा है, रेस्पॉन्सिबल ठहरा रहा है, वो आपका बताएगा कि कितने टाइम में कंप्लीट होगा, कितना पैसा लगेगा, किस तरीके से हम काम करेंगे। तो एक पर्सन को उसने रेस्पॉन्सिबल बना दिया जो कि कॉन्ट्रैक्टर, मेन कॉन्ट्रैक्टर है, वो अपने अंडर में अपने वेंडर्स को लगा सकता है, छोटे-छोटे कॉन्ट्रैक्टर्स को लगा के काम करा सकता है।
ये आपका Turnkeyproject, यानी कि एनआईएल जो है अब वो अगर कुछ भी चीज़ पूछेगा वो तो सिर्फ ज्यूरिख इंटरनेशनल से बात करेगा वो। तो ये चीज़ हो गई। अब इसके बाद हम समझते हैं ईपीसी क्या है। तो जिस तरीके से आप देखते हो कि ईपीसी जो है आपका इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट एंड कंस्ट्रक्शन है। तो अब क्या किया कि आपका जो एयरपोर्ट है वो बहुत चार फेस में था, बहुत बड़े एरिया में आपका बनना है। अगर ये बन के बनने के बाद ये तैयार होगा तो दुनिया में चौथे नंबर पर सबसे बड़ा आपका ये एयरपोर्ट होगा, ठीक है, और एशिया का ये सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा। तो यहाँ पर अब इतना बड़ा एयरपोर्ट बनना था, 5000 हेक्टेयर में ये आपका बनना है। तो यहाँ पर इसको चार फेज में लाया गया। अब चार फेज भी एक साथ इसके कंप्लीट नहीं हो सकते, तो इसका जो है पहले फेज का टेंडर बनाया, यानी कि उसकी लगाया कि इतना ये कॉस्ट आ सकती है, इस तरीके का डिज़ाइन हमें रखना है। तो पहला फेज का जो बेसिक डेटा था वो तैयार किया ज्यूरिख इंटरनेशनल ने, यानी कि अब वो ईपीसी कॉन्ट्रैक्ट के लिए टेंडर रिलीज करेगा। तो उसने क्या किया कि पहले फेज के लिए क्या-क्या चीज़ें रहेंगी उस तरीके के उसने बनाई चीज़ें, ठीक है, और इस तरीके से आपका डिज़ाइन रहेगा, ऐसी ड्राइंग रहेंगी, सिर्फ बेसिक, पूरा उसने डिटेल ड्राइंग नहीं बनाई, उसने डिटेल एस्टिमेशन नहीं किया, कुछ नहीं किया, उसने सिर्फ बेसिक बनाया कि इस तरीके से ये सारा रहेगा। तो अब उसने टेंडर रिलीज किया फिर से, जो कि ईपीसी कॉन्ट्रैक्ट था, और ये उसने अवार्ड किया टाटा कंस्ट्रक्शन को। तो फेज वन का जो काम है जेवर एयरपोर्ट पे वो कर रहा है आपका टाटा। तो टाटा के पास जो आपका कॉन्ट्रैक्ट है वो ईपीसी कॉन्ट्रैक्ट है, यानी कि जो आपका जो जो आपका ज्यूरिख इंटरनेशनल है, जिसके पास जो सिंगल कॉन्ट्रैक्टर है, जो मेन कॉन्ट्रैक्टर है, उसने फेज वन का टेंडर को रिलीज किया और उसने बता दिया कि इस तरीके से काम होना है। तो अब जो आपका टाटा कंस्ट्रक्शन है वो पूरी डिटेल ड्राइंग बनाएगा, उसका बीओक्यू बनाएगा, उसकी एस्टिमेट कॉस्ट निकालेगा, तो सारा जो काम है वो अब टाटा ग्रुप करेगा। हालांकि उसने बता दिया कि किस तरीके से करना है। तो ईपीसी और टर्नकी में बस इतना ही डिफरेंस है कि टर्नकी में सिर्फ टाइटल आपको दिया जा रहा है ओनर की तरफ से कि हमें जो है एयरपोर्ट चाहिए, यानी कि जिस तरीके से एनआईएल ने बता दिया कि हमें सिर्फ एयरपोर्ट बनाना है। अब सारा काम ज्यूरिख इंटरनेशनल ने किया। ज्यूरिख इंटरनेशनल का जो एक्सपीरियंस है वो भी अच्छा है, आप कह सकते हो कि ज्यूरिख जो इंटरनेशनल है वो आपके स्विट्जरलैंड की कंपनी है, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया, और ये अमेरिका के आठ एयरपोर्ट्स को हैंडल करता है, अभी भी ऑपरेट कर रहा है, ब्राजील के चार एयरपोर्ट को ऑपरेट कर रहा है, और भी कई सारे जो एयरपोर्ट्स हैं दुनिया में उनको ये ऑपरेट करता है, रन करता है, ये जो आपका ज्यूरिख इंटरनेशनल है। तो ज्यूरिख इंटरनेशनल को मिला Turnkeyproject, यानी कि उसको कुछ नहीं बताया गया, उसको सिर्फ ये बताया गया कि एयरपोर्ट बनना है और कैसे बनना है वो आप देख लो। अब जब उसने बना लिया, पूरा प्लान तैयार कर लिया कि चार फेज में बनाएंगे, इस तरीके से बनाएंगे, अब उसने फेज वन कैसा बनना है कि उसने एक लमसम आइडिया दे दिया और उसने ईपीसी जो टेंडर है उसको रिलीज कर दिया, जो कि टाटा कंस्ट्रक्शन को अवार्ड किया गया। तो ये बस थोड़ा सा डिफरेंस था यहाँ पर। तो आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि Turnkeyproject क्या है और ईपीसी आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो क्या है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे reinforce के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you so much.